इस्टुडेंट्स आज कल इस तरह के बात चिरनी हो पा रही है तो मेली जो वीडियो आपको मिलना है आप्टिक्स के वह बहुत ही मतलब उस पर एक सिक्वेंस में फॉलो किया जा रहा है मैक्सिमम आपने देखा कि प्लेन मिरर पर ही पांच वीडियो बना है और पांचों आप अगर फॉलो करते हो तो प्लेन मिरर का कोई भी सवाल आपसे बचेगा नहीं और मिरर फर्मूला का अप्लिकेशन है बहुत इंपार्डेन पार्ट है क्योंकि इसमें कहीं न कहीं साइन कन्वेंसन आ गया और साइन कन्वेंसन आपके पूरे आप्टिक्स में है अब इसके साथ ही साथ हम लोग एक सीरीज में चलेंगे जल्दबाजी करने की कोई ज़र कुछ लोग सुझ रहें कि लेक्चर्स डेली दो-दो लेक्चर्स डाले जाएं वह आप अभी इतनी हरबड़ी मत करो इतना जल्द हम लोग अगर क्लासेज भी लेते हैं तो बहुत ज्यादा कंटेंट एक दिन में नहीं कवर किया जाता है इतना ही कंटेंट बहुत है अगर ज्यादा आपको हड़ड़ी नहीं करनी है 12th क्लास के स्टुडेंट को मेली और देखा जाए तो systematic अगर आप वीडियो फॉलो कर रहे है तो आपको कोई भी नुकसान नहीं हो रहा है लॉग डाउन के होने के बावजूद और इस sequence में optics पूरा का पूरा खतम करने का मैंने promise क किया है वीडियो के थ्रू ही पूरा खतम करूँगा लेकिन आपको patience बनाना होगा यह नहीं कि डेली में एक वीडियो optics का डालूँगा और डेली पढ़ रहा है लगबग अगर आप 6-7 दिन 8 दिन हो गया लगबग तो मुझे लगता है 6 दिन हुआ तो उसमें छठा आज का वीडियो पढ़ रहा है इसके पहले वेक्टर का पढ़ रहा था वेक्टर का वेक्टर का भी sequence इधर continue होने वाला है इसके अलावा मैं मैं 6 से लेकर के 12 तक सबका physics का वीडियो डालने वाला हूँ तो आपके घर में अगर students हैं इस तरह के जो नहीं वीडियो देखो हर जगा पढ़ायत हो रहे हैं मतलब आपको पता है किस तरह कैसे क्या होता है और maximum जो अच्छे academy होगा रहा है 11 12 में तो थोड़ा focus भी करते हैं छोटी classes में नहीं पढ़ा रहा है तो मेरा छोटा से contribution है कि 6 7 8 मैं at least physics का पार्ट में कबर कराऊंगा chemistry cm सा 6 7 8 6 से लेकर 12 तक हम लोग तो आपको कहीं नहीं तो बहुत दूआ लगेगा अगर आप करते हैं ऐसा क्योंकि 6 से लेकर 12 तक पूरा content इसकूल में अभी इस तरह से available नहीं है लोग कर भी रहा है तो उतनी quality की चीजें नहीं मिल पा रही है that's it for today hello students तो आज का जो class है इसमें हम लोग mirror formula को पढ़ेंगे mirror formula के बाद में mirror formula का application पढ़ेंगे तो main part यह mirror formula हम derive करेंगे इसके derivation के बाद में sign convention पढ़ेंगे और sign convention के बाद में हम लोग इससे related सवाल करेंगे जो बहुत important type के सवाल है मलब interesting सवाल हम लोग उठाएंगे और suppose this is a mirror और जब भी आपको proof करना हो तो courses किया करो you should take concave mirror अब यह मैं कोई rule नहीं बता रहा हूँ कि proof करने के लिए हमेशा concave mirror चाहिए लेकिन यह concave mirror अगर आप लेते हैं तो proof करना थोड़ा सा आसान हो जाता है क्योंकि object real मलब image कैसा बनता है real बनता है maximum cases में तो suppose this is focus this is center of curvature and object is at add कहें तो add की कोई location नहीं तो कहेंगे between center of curvature and infinity और इसका image यहां बनना है तो कितनी रेज चाहिए अपने को tip से बात करेंगे tip से निकालेंगे दो रेज एक principle axis के parallel जो कि टक्राने के बाद कहां से होते हुए जाएगा focus से होते हुए जाएगा और एक ray ले लेते हैं कहां से pole से आप कोई कहेंगा एक ray center of curvature से ले सकते हैं बिलकुल ले सकते हैं ओभी यहीं कहीं टक्राएगा टक्रा के वापस जाएगा तो कुछ यहां पर क्या बन जाएगा image बन जाएगा तो this is theta अच्छा इसका नाम A रखो और इसका नाम B रखो sorry तो B रखो खाली B dash तो क्या यह B dash बन गया अगर यह B dash बना तो यहां इसके just नीचे क्या बन जाएगा इसके नीचे वाला image यहां बन जाएगा और इसके जाएगा नीचे वाला image यहां बन जाएगा तो A dash का image कहां बन जाएगा यहां तो यहां से direct क्या draw करते ह нрав तो इसका नाम रखना बहुतода है तो इसमें नाम रखना बहुत इंपोर्टेंट है एक परपेंडिकुलर मैं यहां से ड्रॉ करता हूँ और हम ऐसा मानते हैं विकंसीडर इसको मैं पी डैस बोलता हूँ और हम यह मानते हैं कि यह करवेचर इतना बड़ा है कि पी डैस P अगर मैं आपसे बोलू P F बोलू और आपसे बोलू P F डैस बोलू तो दोनो बाते लगभग एक जैसी हैं अच्छा पोल से focus की distance को क्या बोलते है, focal length तो इसको हम लोग f से बोला करेंगे, अच्छा, यहाँ पर एक बात और है, हमें क्या proof करना है, हमें proof करना है object distance, object distance, तो object distance कहाँ पर है, यहाँ पर object है, pole से object तक की distance को क्यों सा distance बोलते है, object distance, object distance को हम लोग u से represent करते है, u, image distance, यानि की v, तो image यहाँ पर बना है, तो image pole से लेंगे, measure करेंगे, तो image distance यानि की v and focal length, यानि की f, focal length यहाँ तक है, focal length यानि की f के बीच में relation, clear है या नहीं clear है, अब एक बात समझना, ऐसा करने के लिए आप एक बात दिमाग में set कर लो, you have to search for, you have to search for similar triangle, ऐसे case में आप एक नहीं तो बैट गए दिमाग लागा कि कैसे होगा proof, ऐसा नहीं, आप दिमाग में set कर लो, कि आपको क्या search करना है, similar triangle, search करना है, और similar triangle कहां मिलेगा, यहाँ पर देखना, ABP, यह तो channel का नाम हो गया, ABP, triangle ABP, news देख रहे होगे आजकल, and triangle A-B-P, are similar triangle, कुछ लोग को दिखी नहीं रहे हैं, कहां है, A-B-P, this is ABP and this is A-B-P, क्यों, यह angle बराबर है, यह दोनो 90 है, तो तीसरा आपने आप बराबर होने वाला है, तो ठीक है, अब similar triangle में आपको बता है कि sides का ratio, corresponding sides का ratio equal होता है, तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, A-B- upon, देखना यह, first आप यहाँ note करोगे, यह वाला part, second part यह है, A-B- upon AB is equal to sides का ratio, other sides कौन कौन से हैं, तो other side इसकी corresponding क्या है, A-B, और इसकी corresponding side क्या है, यह बड़ा वाला है, तो क्या है, P-A, तो इसको एक question number क्या बोलेंगे, A-B-1, फिर हम एक और similar triangle search करेंगे, ऐसा क्यों कर रहे है, मैं RHS में height कर ratio ले रहा हूँ, और LHS में height कर ratio ले रहा हूँ, और RHS में length कर ratio ले रहा हूँ, तो height वाले को equal कर देंगे, height वाला दोनों side एक ही ऐसा हैगा, तो RHS में जो length वाला होगा वो equal कर देंगे और length से ही हमें UV और F मिलेगा अगर आप समझ सकते हो समझ दो नहीं तो फिर तो आप यही दिमाग लगाओ कि दो similar triangle साच करने हैं तो दूसरा similar triangle जो मैं साच करता हूँ वो है triangle A-B-F ये वाला triangle और triangle इसका नाम रखो Q इसका नाम है P-Q दोनों क्या है similar है अब अगर ये दोनों similar है तो A-B-F और Q similar है ये angle बराबर होगा ये 90 है तो दीसरा angle अपने आप बराबर हो जाएगा तो हम लोग लिख सकते हैं A-B-F upon AB A-B-B-F इक्वल टू अच्छा A-B तो इसमें है नहीं क्या ये P-Q जो इस साइड अपन इस साइड अब ये इस साइड अपन इस साइड लिखने के बज़ा है क्या मैं इसको डारेट ये लिखता हूँ क्योंकि ये P-Q इसी के क्या है बराबर है तो A-B-P-Q लिखने के बज़ा है मैं क्या डारेट A-B लिख सकता हूँ ठीक है इक्वल टू क्या करेंगे लेंद का रेस्यो तो इसमें लेंद क्या है A-F और इसमें लेंद क्या है इसमें इस वाले में लेंद है A-F और इस वाले ट्रैंगल में क्या है P-F और मैंने तुम्हें पहले बोल दिया कि A-F तो ठीक है P-F को क्या लिख सकते हो क्या PF लिख सकते हो This is equation number second equation number first और second को देखा जाए तो क्या LHS बराबर है और जिन दो equations का LHS बराबर हो उनका LHS भी क्या ही होगा बराबर ही होगा तो first and second से हम लोग बात करेंगे first में क्या लिखा है A-P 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 upon PA upon PA equal to इसका लिख लो इसमें क्या है A-F upon PF अब हम लोग समझेंगे A-P को A-P को मैं क्या लिख सकता हूँ A-P तो क्या image distance है तो इसको क्या मैं V लिख दूँ direct कोई sign convention नहीं ले रहा हूँ कोई ज़र्ट नहीं है दो बार लेकर cut-pitch जाता कोई मतलब नहीं direct खेलो तो हाँ तो यहाँ पर A-P को मैं V लिख देता हूँ और PA को P into A को क्या मैं U लिख सकता हूँ A-F A-F को दो पार्ट में divide कर सकता हूँ मैं लिख सकता हूँ PA- इतना A-F इतना है और इतने के लिए कि आप पूरे में से यह minus करते हैं मालो यह है 10 और यह है 5 तो यह कितना बचेगा 5 तो यह पूरे में से PA- minus PF और PF को F already लिख चके हैं तो यहां से यहां पे करता हूँ मैं V by U is close to PA PA- को क्या लिख सकते हैं V और PF को क्या लिख सकते हैं F यह भी क्या है F है तो you will get F V U V और U F अब इन तीनों में मैं U V F से क्या कर दूँ डिवाइड कर दूँ तो V F अपॉन U V F U V अपॉन U V F और U F अपॉन U V F कुछ कट रहा है यहां से यह कट गया यहां से यह कट गया और यहां से यह कट गया इस वाले में बचा है 1 upon U इक्वल टू इस वाले में बचा है 1 upon F इस वाले में बचा है 1 upon V तो यहां से क्या निकल के आता है 1 upon V प्लस 1 upon U इक्वल टू 1 upon F और इसको क्या बोलते है इसको बोलते है मिरर फॉर्मूला तो मेरे क्याल से आपको डेरिवेशन आ गया होगा और डेरिवेशन आप एक बार देख लो कॉपी में लिख लो और ज्यादा इंपोर्टेंट है question इसका practice करना और इसका sign convention important है तो that's it for the mirror formula part अगर typical लगता हो तो एक दो बार आप rough में करोगे आ जाएगा सबसे ज़्यादा important है similar triangle search करना next part is sign convention अगर मुझे ये formula लगाना है जैसे कि 11th में अगर कुछ लोग पढ़े थे और उसके अलावा जो भी दुनिया में चीजे होंगी वो क्या होंगी negative होंगी वैसे ही sign convention एक rule है जिसको हम लोग follow करेंगे जैसे आपको rule बताया जाता कि सड़क के हमेशा left में रहना है और कहीं कहीं countries में हमेशा right में रहना है तो हर एक country का rule बदल सकता है और left और right में कोई right नहीं है जो rule बनेगा वही right है मतलब जो rule हमने बनाया है उसी को follow करना है तो जैसे जो कुछ rules अलग-अलग books के rules अलग है लेकिन सभी books का अगर मैं sum up करूँ और सभी जितने भी other जगां पर लोग पढ़ाए हैं या किये हैं तो सबसे जो best तरीका मैं बता रहा हूँ वो आपको follow करना है तो suppose this is a mirror कोई भी mirror हो सकता है it is concave और convex यहाँ हमेशा object हमेशा इधर ही रखोगे हमेशा आप क्योंकि अच्छाई यह कोई जरूरी ने कि object हमेशा इधर ही रहे object इधर भी हो सकता है तो चलो ठीक है मैं rule नहीं बनाता हूँ वाला एक बात याद रखना object कहीं भी रखो incident ray हमेशा अगर object इधर है तो incident इधर जाएगा कोई लोग कर ऐसा incident इधर भी चला जाएगा तो अगर incident इधर जाएगा जिदर कोई इसको पकड़ने के लिए है क्या नहीं है तो incident को यहीं जाना है जाने के लिए रेश तो इधर भी जा रही है लेकिन कौन सा वाला माना जाएगा ये वाला माना जाएगा तो हम लोग क्या करते है rules समझना सभी rules का एक sum up करके मैं बता रहा हूँ incident ray की direction को ray की direction को क्या लेंगे positive लेंगे मतलब इधर incident ray होगा उसको हम लोग क्या लेने वाले है positive लेने वाले है और incident ray के opposite incident अगर इधर है तो इसको हम लोग क्या लेंगे positive और इस वाले direction को क्या लेंगे हम लोग negative ठीक है और अगर मैं principal axis के उपर जाता हूँ principal axis के उपर कोई है तो principal axis के उपर को लेते हैं height को लेते हैं positive अगर उधे ऐसे measure करना तो लेंगे positive और नीचे वाली height को क्या लेंगे negative ये sign convention आपको हमेशा follow करना है तो एक बार समझना incident ray की direction में जो भी चीजे ली जाएंगे उसको क्या लेंगे positive उसके opposite negative principal axis के उपर positive और नीचे negative अब ये सबसे ब height की बात आए तो principal axis के measure करोगे height यहां से तो measure करोगे ने height के लिए आप ऐसे करोगी principal axis से उपर गया या नीचे गया लेकिन जो हमें measure करना है length की बात करनी है तो हमेशा measurement कहां से करेंगे pole से अगर pole के right में गये तो क्या लेंगे positive pole के right मतलब incident ray की direction इधर है ना तो हमने क्या ल और object इधर है यह 10 cm पर है और suppose image यहां बना है सही है object 10 cm पर है और 2 cm इसकी height है और image की height बन रही है 4 cm तो अब बताओ मुझे मुझे एक चीज बताओ मुझे बताओ कि u क्या होगा 10 होगा u object distance plus होगा या minus obviously minus क्योंकि light ray ऐसे ही तो जाएगा और light ray की direction यह है तो अगर इधर जाते तो positive इधर जाते तो negative वी क्या होगा वी की distance मैं बता रहा हूँ आपको 20 तो वी क्या होगा बताओ क्या minus 20 होगा और f क्या होगा f पता नहीं f की value मैंने दी नहीं यू भी दिया है तो f निकाल लोगे हो तो पता चल जाएगा अब तो height of image क्या होगा height of image 4 दिया है लेकिन plus 4 लेंगे या minus minus क्यूंकि नीचे गया है minus 4 cm और height of object क्या लेंगे हम लोग plus 2 cm तो एक question मैं आपके लिए रख दे रहा हूँ यहाँ पर this is a question for you frame करके this is the question यहाँ पर है यह object है यह है 8 cm पर image यहाँ बना है image बना है 4 cm पर इधर से image की height है 10 cm object की height है 5 cm तो आपको क्या क्या बताना इसमें आपको बताना U कितना है V कितना है और height of image कितना है height of object कितना है you have to comment in the comment box अगला सवाल this is the image object यह है अच्छा mirror बदल देता हुने कुछ लोग करेंगे चलो एक और कर लो इसा this is the object 4 cm image बना यहाँ कहीं फोकस हो गया होगा image बना है 12 cm पर height of object है 1 cm height of image है 3 cm height of image इससा कोई अपना prediction मत करने लगना कि 3 times होता है हम इसा rule बना लो ऐसा कुछ नहीं है height of image height of object U और V की sign convention आप मुझे बताईए comment box में you have to comment in the comment box ऐसे लिख करके देदना this is the question number 1 का यह answer है और 2 का यह answer है that's it for the sign convention अब हम लोग questions पे आते हैं questions की अगर बात करें तो मैं बहुत ही आसान सा सवाल लेता हूँ मैं लब कोई लब यह टिप के लुपकल की कहानी नहीं बहुत आसान सवाल अच्छे एक बाब बताओ बहुत simple discussion हो जाए यह कौन केब है तो principal axis से आने वाली light rays reflection के बाद ऐसे मिलती सही है बताओ focal length कहां से measure करोगे pole से pole से तो measure करोगे pole से distance कितना हुआ f के बरावर होगा focal length pole से focus की distance को क्या बोलते focal length तो मुझे बताओ concave का focal length positive होगा या negative क्या होगा negative क्योंकि light ray की direction है इधर हमें measure करने के लिए जाना पड़ रहा है इधर तो क्या लेंगे हम इसको negative वैसे ही this is a convex mirror यह principal axis हो गया और light ray suppose यहां आग रही है यह light ray principal axis से टक्राने कवा light ray reflect होके कुछ ऐसे गई तो इस लग रहा है और एक light ray ऐसे क्या तो दोनों light ray का भी मिलेंगे नहीं जो चीजे मिलती नहीं पहले से मिल के आती है तो यह पहले से क्या करा क्या आई है मिल के आई है और यहां पर क्या है focus है तो यह जो focus है इसको positive लोगों या negative पॉजटीव तो focal length क्या आएगा positive तो यह बात हमेशा आप याद रखना कि convex का focus क्या होता है का कौन केब का focus क्या होगा negative convex का focus क्या होगा positive that's it for the sign convention thing अब एक सवाल में करता हूँ तो question में ऐसे नहीं देगा कि मतलब कौन केब lens है और mirror है और focal length minus 10 है आपको ऐसे देगा question ऐसे frame करेगा जैसे कौन के मिरर है जिसका focal length है focal length है 20 cm फिर क्या बोलेगा कौन के mirror है जिसका focal length है 20 cm फिर क्या है फिर बोलेगे कि object distance object distance है 10 cm तो बताओ image distance बताओ distance को बताईए जो जो लोग मनद थोड़ा बहुत सीख गया है वो screen को पहुच करें और सवाल का answer करके देखे then check the solution ऐसे तुरंट check मत किया solution मत देखने लगा करो हाँ मुझे लग रहा कि आप लोग कर चुके हैं तो answer check करिए यहाँ पर मैं क्या बनाता हूं कौन के मिरर अब यहाँ पर कौन के मिरर में ये कौन के मिरर है सही बनाए फोकल लेंद या 20 cm पर है वदा फोकल लेंद पॉजिटिव लेंगे नेगिटिव आपको पता है क्या लेंगे क्यालेंगे नेगिटिव क्यालेंगे नेगिटिव माइनस 20 cm अलाकि में आप फोटो बनाया काम हो सकता है लेकिन मुझे अच्छा लगता है अबजेक डिस्टेंस 10 वाला अबजेक यहां कही है देखो फोकल लेंद यही तो है अगर आप इमेज बनाते हो तो थोड़ा आपको आइडिया लग जाता है 20 cm अबजेक 10 cm तो इससे कुछ लोग को आइडिया होगा जिन्होंने इमेज फॉर्मेशन किया था कि इमेज बने क उधर तो गलती होने के chances कम रहते हैं तो यू कितना लग गया माइस 10 cm और जिसको नहीं समझ में आ रहा है तो optics का first lecture आप देखिए then you will get the point V चाहिए अपने को तो क्या लगा दे यू और F आपने ले लिया 1 by V plus 1 by U equals to 1 by F तो 1 by V 1 minus अज़ ये plus रहने तो minus 10 दग दिया और यहाँ पर क्या लिख दिया minus 20 तो 1 by V equal to 1 by 10 minus 1 by 20 ये तो minus में था ये plus हो गया जाकर समझ रह नहीं समझ रहो तो 1 by V LCM 20 कि इसका 20 आएगा ये 2 हो गया ये 1 हो गया तो क्या आएगा answer 1 by 20 तो V कितना आया 20 20 मतलब बनेगा 20 plus का क्या मतलब है plus का मतलब pole से आपको इधर जाना पड़ता अगर minus हाता तो pole से आपको left में जाना होता तो sign आचा कुछ लोग ये बहुते हैं कि जो unknown होगा उसका sign नहीं रखना जैसे आपने V का sign पहले ही रख दिया होता तो answer गलत आता unknown quantity अपना sign लाएगा अपना sign लाएगा उसको sign देने की कोई जर्ट नहीं है तो गलतिया जो होती है, कुछ लोग unknown, अगर आपने यहाँ minus का sign दे दिया होता, तो minus आ जाता, क्योंकि आपने खुद minus दे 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 तो ultra answer आ रहा है, in this case, आपको unknown quantity का कोई sign नहीं देना है, वो अपना sign खुद लेकर आएगा, and then read it out, first of all आप लोग screen को stop करके read करिए, then आपको read करवाते हैं, I think you have read it, यहाँ पर देखना, a convex mirror, पहली बात यह धियान से पढ़ना चीए, convex mirror has a focal length f, तो convex mirror का focal length हम लोग लेंगे f, अब आप मुझे बताओ, convex mirror का focal length positive होता है, negative, क्या होता है, positive कैसे, convex ऐसे बनेगा, यह से light rays आएंगे, reflection बाद ऐसे जाएंगे, ऐसे याद कर सकते हैं, और यहाँ मिलेंगे, यहाँ मिलेंगे, तो कैसा आएगा, positive, तो focal length क्या आएगा positive, तो f लेंगे, मतलब positive मिलेंगे, अच्छा, a real object is placed at a distance f in front of it, मतलब अगर mirror ऐसे है, तो एक object को मैंने यहाँ रखा है, यहाँ पर, तो कितने distance पर रखा, f पर रखा है, producer add an image add, तो image distance, मतलब object distance हमको पता है, तो object distance, बताओ मैं plus f लूँ या minus f लूँ, तो इसमें से maximum लोग क्या कह सकते हैं, minus f पर लेंगे, तो आप मुझे बताओ, 1 by v, plus 1 by u, equal to 1 by f, तो यहाँ 1 by v क्या रहेगा, वी होगा, चाहिए है अपने को, पता ही नहीं, और जो चीज चाहिए हो अपना sign खुद लेकर, आएगा, यू क्या होगा, यू है minus f, equal to 1 by f, तो क्या लिखेंगे बताओ, 1 by v, equal to, 1 by f, plus 1 by f, f ले लिए LCM, तो f, 2 by f, तो v, यहाँ से, अगर आप, यहाँ से v, इसको पलट तो, तो क्या आजाएगा, f by 2 आजाएगा, तो v कितने पर बनेगा, f by 2, अब देखना, यह positive आ रहा, इसका मदलब यह पोल से right में जाएगा, तो, आपको इतना तो याद ही है, convex के case में हमेशा, पोल और focus के बीसमें बनता, तो यह f by 2 यहाँ, क्या बन रहा है, यह तो message me on WhatsApp, जिसे वहाँ number नहीं है, I will message the number in the comment box, तो आप लोग WhatsApp करिए, इसका ray diagram, यह engage करने के एक तरीका है, क्योंकि आपकी गलतिया भी हो सकती है, तो आप online गलतिया चेकने कर पाते हैं, तो जो भी मैं बोला करो, आप मतलब at least लिखा करो, और उसको send करना important है,